हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 Apr से लेकर 24 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और अगर आप personal tarot astro session book कराना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि देखिए नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए, लेकिन व्हाट्सएप पे आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। और मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएंगी, इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं wise counsellor and choose wisely. तो देखिए दोनों ही कार्ड्स में वाइज लिखा हुआ है। तो इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आप हर चीज़ को बहुत ही विजडम, बहुत ही समझदारी के साथ डील करना चाह रहे हैं और जो लोग ऐसा नहीं कर रहे हैं उनके लिए गाइडेंस है। देखिए यहाँ पे चूज़ वाइजली का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि इस वीक या तो कोई डिसीजन, कोई चॉइस आप लेना चाह रहे हैं या फिर आपको लेनी पड़ रही है और आप हर ऑप्शन को अच्छे से समझना चाह रहे हैं। चॉइस और डिसीजन लेने से पहले हर प्रोज एंड कॉन्स को अगेन मैं कहूँगी अच्छे से वे करना चाह रहे हैं और इसीलिए शायद या फिर अदरवाइज़ भी वाइज काउंसलर का कार्ड कहता है कि आप किसी से गाइडेंस, एडवाइस, काउंसलिंग ले रहे हैं या फिर किसी को गाइडेंस, एडवाइस, काउंसलिंग दे रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप बहुत ही रिजिड, बहुत ही फिक्सेटेड कुछ चीज़ों को लेकर हो रहे हैं। आप किसी भी तरीके का कॉम्प्रोमाइज़, किसी भी तरीके का एडजस्टमेंट नहीं करना चाह रहे हैं। अगेन अपने गोल, अपने मकसद या फिर अपने काम करने के तरीकों को लेकर या फिर किसी भी चीज़ को लेकर रिजिड और फिक्सेटेड हो रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ जेमिनीज तो थोड़ा सा चेक करके करेक्ट कर लें, क्योंकि देखिए अपने गोल के लिए फिक्सेटेड होना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन जब हम बहुत ज़्यादा ही रिजिड हो जाते हैं तो हम और ऑप्शंस को नहीं देख पाते हैं और चीज़ों को अच्छे से नहीं देख पाते हैं। इसीलिए देखिए हो सकता है यहाँ पे डीपर लेवल का कार्ड चूज़ वाइजली की बात करता है।
और कहीं देखिए पुराने तरीकों पे आप ज़्यादा विश्वास करते हुए दिख रहे हैं। जो भी ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड्स हैं आप उनको ज़्यादा फॉलो करना चाह रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप बहुत ही रूल्स और रेगुलेशंस के हिसाब से चल रहे हैं। तो देखिए जो भी करें, लेकिन मैं आपको यहाँ पे यही कहूँगी कि ओवर रिजिड या ओवर फिक्सेटेड किसी भी चीज़ को लेकर ना हो। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं Knight of Cups and Trapped in Fear. और देखिए नाइट ऑफ कप्स का कार्ड कहीं इमोशंस की बात करता है, फीलिंग्स की बात करता है, और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी कि आप चीज़ों को लेके बहुत इमोशनल, बहुत सेंटिमेंटल हो रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप थोड़े से सेंसिटिव भी हो रहे हैं, जहाँ पे छोटी छोटी सी चीज़ें आपको हर्ट कर रही हैं। और देखिए जो भी आप अपने पर्सनल फ्रंट के लिए चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड आप एक ख्वाब देखते हुए दिख रहे हैं, कहीं विजन क्रिएट कर रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि बहुत ही इमेजिनरी वर्ल्ड में आप रह रहे हैं, यानी कि आप सोच तो बहुत रहे हैं लेकिन उसी को ही रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए बहुत एक्शंस, बहुत इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। और देखिए इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन नाइट ऑफ कप्स के नीचे ट्रैप्ड इन फियर का कार्ड कहता है कि एक फियर, एक इनसिक्योरिटी भी साथ ही साथ आप महसूस कर रहे हैं, कहीं एक हेल्पलेस, कहीं एक होपलेस फीलिंग भी रह रही है। यानी कि देखिए एक विश है, डिज़ायर है, या फिर कुछ पाना चाहते हैं, कुछ चाहत है। और देखिए सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए लव रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई टैंजिबल मटेरियलिस्टिक चीज़ हो सकती है, कुछ लोगों के लिए कोई आइडिया हो सकता है, कोई भी चीज़ हो सकती है जिसके लिए अगेन एक विश है, एक डिज़ायर है, लेकिन उसी से ही रिलेटेड एक हेल्पलेस फीलिंग भी है जहाँ पे आप खुल के कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं, आपको ऐसे लग रहा है कि आप बंधे हुए हैं। और इसीलिए देखिए आप थोड़ा सा मन ही मन परेशान भी होते हुए दिख रहे हैं। और इसीलिए हो सकता है या फिर अदरवाइज़ भी एक फियर है, एक इनसिक्योरिटी है। और यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी जेमिनीज कि जो भी फियर्स होते हैं, इनसिक्योरिटीज़ होती हैं, सबसे पहली बात वो 80% ऑफ द टाइम्स बेबुनियाद होते हैं, उनका कोई बेस नहीं होता है, वो हमारे ही माइंड की क्रिएशन होते हैं। और जब हम उनको क्वेश्चन करते हैं या फिर पॉजिटिव थॉट्स के साथ रिप्लेस करते हैं तो वो खुद ब खुद ही गायब हो जाते हैं। और इसी वजह से रिस्ट्रिक्शंस, लिमिटेशंस भी हम महसूस करते हैं। यानी कि देखिए सबसे बड़ी रिस्ट्रिक्शन कोई भी चीज़ को पाने के लिए हमारा नेगेटिव थॉट प्रोसेस या फिर हमारा नेगेटिव बिलीफ सिस्टम होता है।
और अगर ऐसा आप भी पाएँ जेमिनीज़, तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, सेल्फ टॉक करें और देखें सेल्फ टॉक में देखिए आपका माइंड आपसे किस तरीके की बातें कर रहा है, नेगेटिव या पॉजिटिव। और इसी नेगेटिव को अगर आप पॉजिटिव में कन्वर्ट कर पाएंगे तो एक क्लैरिटी लेकर आ पाएंगे, इन फियर्स को ओवरकम कर पाएंगे और कॉन्क्रीट स्टेप्स भी अपने गोल, अपने मकसद या फिर अपनी विश को मैनिफेस्ट करने के लिए भी ले पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कमिंग टुगेदर का कार्ड है। तो देखिए बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है इस वीक आप जो भी करें आपकी कोशिश यही होनी चाहिए कि जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, या फिर आपके वर्क फ्रंट पे कुलीग्स हैं, को वर्कर्स हैं, उनके साथ आपका बॉन्ड स्ट्रांग हो। और देखिए यहाँ पे कुछ लोगों के लिए ये भी एक गाइडेंस हो सकती है कि किसी चीज़ को लेकर अगर आपको नहीं समझ में आ रहा कि आप क्या करें, तो जो भी एक्सपीरियंशियल इंसान आपकी लाइफ में है, जिनको आप ट्रस्ट करते हैं, उनसे ज़रूर आप बात कर लें, उनसे ज़रूर आप डिस्कस कर लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए the fourth house का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।